अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा power point का थर्ड लेक्चर है। आज हम चंद बेसिक चीज़ें सीखेंगे। मिसाल के तौर पर power point में एक न्यू फाइल लेना, फाइल को सेव करना, फाइल को क्लोज़ करना और पहले से मौजूद फाइल को ओपन करना। ये चीज़ें सीखने के लिए आइए कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं।
M S PowerPoint को ऑन करने पर बाय डिफ़ॉल्ट एक नई फ़ाइल या नई प्रेजेंटेशन स्टार्ट हो जाती है। दूसरा तरीका यह है कि ऑफिस बटन पर क्लिक करके न्यू को सिलेक्ट करें तो ये ब्लैंक प्रेजेंटेशन या कोई टेम्पलेट वगैरह जो भी आपने स्टार्ट करना है उस पर सिलेक्ट करके क्रिएट करें तो आपके पास नई फ़ाइल स्टार्ट हो जाएगी। फ़ाइल को सेव करने से पहले इसमें कुछ टाइप कर लेते हैं। Lecture three, new file, save a file, close a file, open a file. ये हमने एक छोटी सी फ़ाइल बनाई। इसको सेव करने के लिए क्विक एक्सेस टूल बार पर ये सेव का बटन क्लिक करें या Microsoft Office button Office button पर क्लिक करने से ये सेव की ऑप्शन आएगी, इस पर क्लिक करें। या तीसरा शॉर्टकट की का तरीका है कंट्रोल एस। ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, इसमें लोकेशन सेलेक्ट करें कहाँ इसको सेव करना है, इसका नाम रखें जो भी नाम इसका रखना है, और सेव एज टाइप कौन सी टाइप रखनी है, power point presentation. सेव का बटन प्रेस कर दें, ये फाइल हमारी सेव हो गई। फाइल को ओपन करना, अभी हमने जो फाइल सेव की इसको ओपन करने के लिए ऑफिस बटन पर क्लिक करें, ओपन पर क्लिक करें, या शॉर्टकट की है कंट्रोल ओ। कंट्रोल और ओ दोनों कीज़ इकट्ठी प्रेस करनी है। लोकेशन पर जाएं, किस लोकेशन में, इस वक्त डॉक्यूमेंट में हम देखेंगे ये अभी थोड़ी देर पहले जो फाइल सेव की थी लेक्चर थ्री के नाम से, इसको सिलेक्ट किया और ये ओपन का बटन प्रेस करना है, हमारी फ़ाइल ओपन हो जाएगी, सामने आ जाएगी।
इस फाइल को क्लोज़ करने के लिए ऑफिस बटन पर क्लिक करें। ये क्लोज़ का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे फाइल क्लोज़ हो जाएगी। या दूसरा तरीका Alt F four shortcut keys, और तीसरा तरीका है ये कंट्रोल बटन्स में क्लोज़ का बटन है, इस पर क्लिक करने से फाइल क्लोज़ हो जाएगी। फॉर एग्ज़ाम्पल ऑफिस बटन पर क्लिक किया, इस क्लोज़ की ऑप्शन को सिलेक्ट किया तो ये हमारी फ़ाइल क्लोज़ हो चुकी है। एप्लीकेशन अभी चल रही है, power point एप्लीकेशन। इसको क्लोज़ करने के लिए ये क्लोज़ का बटन प्रेस करेंगे तो हमारी ये पावर पॉइंट भी क्लोज़ हो जाएगी।
ये था हमारा पावर पॉइंट का थर्ड लेक्चर। आज हमने पढ़ा कि पावर पॉइंट में एक नई फाइल कैसे क्रिएट की जाती है, फाइल को सेव कैसे किया जाता है, पहले से मौजूद फाइल को ओपन कैसे किया जाता है और फिर इस फाइल को क्लोज़ कैसे किया जाता है और M S PowerPoint application या सॉफ्टवेयर को कैसे क्लोज़ किया जाता है। मिलते हैं अगले लेक्चर में चंद नई चीज़ों के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।